हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। फरवरी 2022 से Russia और Ukraine के बीच में जंग शुरू हो जाता है, जहां पे हम कह सकते हैं कि लगभग ढाई साल हो चुका है इस वॉर में। और अगर हम Ukraine और Russia को कंपेयर करें तो इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है कि Russia Ukraine से मच स्ट्रॉन्गर है। लेकिन हम ये सोचें कि Russia Ukraine से मच स्ट्रॉन्गर है, उसके पहले हम ये भी ध्यान में रखें कि Ukraine को जिस तरीके से मदद पहुंचाया गया है यूरोपियन कंट्रीज और यूएसए के द्वारा, तो इन अ वे Russia और Ukraine के बीच में जब ये जंग शुरू हुआ था तो ऑलमोस्ट एक बैलेंस्ड टाइप का वॉर चल रहा था या शुरू हुआ था। उसके बावजूद अब ऐसा लगने लग गया है कि Ukraine इस वॉर को हार रहा है और जहां पे भी हम वॉर वर्ड यूज करते हैं वहां पे यूएस ना हो, ऐसा हो नहीं सकता है। इस वीडियो में हम कुछ लिमिटेड एग्जाम्पल्स की मदद से समझेंगे कि आखिर में Russia और Ukraine war किस तरफ जा रहा है, और साथ में हम ये भी जानेंगे एज एन इंडियन कि यूएसए और वेस्टर्न कंट्रीज कोई भी काम करने के पहले सही या गलत नहीं देखते हैं, बल्कि वो ये देखते हैं कि उनको उस काम से कितना बेनिफिट पहुंच रहा है। इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। अब हमारे बीच जितने भी लोग हैं जो geopolitical न्यूज को पढ़ते हैं, समझते हैं, उनको ये बात तो मालूम है कि जब से Ukraine और Russia के बीच में वॉर शुरू हुआ तब से कम से कम Russia के ऊपर 500 से भी अधिक इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाए गए हैं, जिसमें कि खास करके यह है कि आप Russia से ऑयल परचेज नहीं कर सकते हैं। लेकिन उसके बावजूद हमारे पास मल्टीपल ऐसे एग्जाम्पल्स हैं या रिपोर्ट हैं या रिपोर्ट्स हैं जो ये कहते हैं कि अभी भी यूरोपियन कंट्रीज बढ़ चढ़कर रशियन ऑयल को परचेज कर रहे हैं। कहने का मतलब है कि एक तरफ तो Russia के ऊपर सैंक्शन लगाया जाता है, दूसरी तरफ Ukraine को सपोर्ट किया जाता है और तीसरी तरफ रशियन ऑयल को परचेज किया जाता है। अब किसी भी यूरोपियन कंट्रीज के लिए इतना आसान नहीं है कि वो रशियन ऑयल को परचेज ना करे। ऐसा क्यों? तो इसका एक जो सबसे सिंपल वजह है वो ये है कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट। अगर Russia से यूरोपियन कंट्रीज में ऑयल आ रहे थे या गैस आ रहे थे तो उसका एक प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो रखा था। तो इतने कम समय में कहीं पे भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करना और एक ऑल्टरनेट ढूंढना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। अब जब से Russia और Ukraine के बीच में वॉर शुरू होता है तब से Russia हमें डिस्काउंटेड कीमत पे ऑयल बेच रहा था। उसी बीच बहुत सारे ऐसे यूरोपियन कंट्रीज थे जो उम्मीद कर रहे थे कि हम Russia से ऑयल परचेज ना करें। उसी बीच बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स आए हैं और आज भी है जहां पे रशियन ऑयल तो परचेज किया जा रहा है यूरोपियन कंट्रीज के द्वारा, लेकिन किसी थर्ड कंट्री के इन्वॉल्वमेंट से। कहने का मतलब यह है कि भारत Russia से ऑयल परचेज कर रहा, यानी कि क्रूड ऑयल, उसके बाद भारत के रिफाइनरी में ये रिफाइन हो रहा है ऑयल, उसके बाद रिफाइन होने के बाद अलग-अलग यूरोपियन कंट्रीज में सप्लाई हो रहा है। कहने का मतलब है कि अगर किसी भी देश से अगर क्रूड ऑयल खरीदा जाता है और कोई दूसरा देश अगर उसे प्रोसेस कर देता है तो पहले देश का जो ओनरशिप है वो खत्म हो जाता है। तो इसे हम कह सकते हैं लूप होल। अब ये ऊपर से पढ़ के ऐसा लग सकता है कि ये तो सिस्टम में बहुत ही बड़ा लूप होल है। तो एक चीज़ को आप समझिए, जब ये लूप होल आपको और मुझे पता है तो डेफिनेटली जो यूरोपियन कंट्रीज है उनको भी पता है। तो कहने का मतलब है कि सिस्टम में जानबूझ के लूप होल को रखा जाता है ताकि उस लूप होल का इस्तेमाल किया जाए। तो यहाँ पे भी क्या है कि लूप होल को जानबूझ के रखा गया है और उस लूप होल का इस्तेमाल किया जा रहा है भारत की मदद से। अब यहाँ पे नो डाउट हमें बेनिफिट पहुंचा, लेकिन एज ए स्टूडेंट हमें कोशिश करना है कि चीजों को न्यूट्रल रह के सोचने का, ताकि हमें चीज ज्यादा अच्छे तरीके से समझ में आए। ये एक बहुत सिंपल सा डेटा है जो बता रहा है कि किस तरीके से Russia Ukraine वॉर में वेस्टर्न कंट्रीज और यूएस बढ़ चढ़कर सपोर्ट कर रहे हैं Ukraine को। अब अगर आप बहुत ही न्यूट्रल होकर सोचेंगे कि आखिर में कोई ये कैसे मान ले कि Russia जो अटैक किया है या जो इन्वेड किया है Ukraine को वो गलत है, और जो यूएसए या नेटो फोर्सेस मिलके लीबिया में इन्वेड किए थे वो सही कैसे हो गया, जब वेस्टर्न कंट्रीज या यूरोपियन कंट्रीज या यूएस जब इराक में इन्वेड करते हैं तो वो सही कैसे हो जाता है, जब अफगानिस्तान में इन्वेड किया जाता है तो वो सही कैसे हो जाता है, क्या जब लीबिया में अटैक किया गया था तो वहां पे ह्यूमन राइट वायलेशंस नहीं हुए थे, क्या जब इराक में इन्वेड किया गया तो वहां पे ह्यूमन राइट वायलेशंस नहीं हुए थे? तो हुए थे, क्योंकि ये जो पूरा दुनिया है इसमें कहीं ना कहीं जो यूरोपियन कंट्रीज है उनका ही एजेंडा चलता है और बहुत हद तक भारत में भी कुछ ऐसा ही है। अगर अभी भी आप Russia Ukraine वॉर अगर डिस्कस करेंगे इंडिया में तो बहुत कम लोगों को पता है कि एग्जैक्टली Russia और Ukraine के बीच में वॉर शुरू क्यों हुआ, क्योंकि दुनिया पूरा वेस्टर्न मीडिया को ही कंज्यूम करता है, तो, तो इसलिए ये माना जा चुका है कि व्लादिमीर पुतिन एक एग्रेसर हैं और Ukraine बस अपने आप को डिफेंड कर रहा है। अगर आप बहुत ही ऑनेस्ट तरीके से Ukraine Russia वॉर को अगर आप पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि इस पूरे वॉर में अगर कोई देश सबसे बड़ा बेवकूफ बना है तो वो है Ukraine और वहां की जनता। अब क्योंकि कहीं पे वॉर हो वहां पे यूएस का नाम ना हो ऐसा हो नहीं सकता है। ऑलमोस्ट 60 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का यूएस मिलिट्री हेल्प पहुंचाने वाला है Ukraine को, जो कि यूएस के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में ये बिल पास हो गया है और जो उनके अपर हाउस है यानी कि Senate, वहां पे पास होना बाकी है। तो ऐसे एक्सपर्ट्स मान रहे हैं कि ये ऑलमोस्ट military aid Ukraine को मिलने वाला है। इसके अलावा भी जर्मनी, पोलैंड ये लोग भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली Ukraine को अभी भी सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन जब से इसराइल और हमास के बीच में कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ तब से जिस तरीके से मदद Ukraine को मिल रहा था पहले, उस तरीके से अब नहीं मिल रहा। एक बात दोबारा से मैं याद दिला दूं कि यूएसए हो गया या फ्रांस हो गया, इनकी इकोनॉमी बहुत हद तक डिपेंडेंट होती है वेपन्स के ऊपर, यानी कि वेपन एक्सपोर्ट पे डिपेंड होता है। उसके बाद अगर कहीं पे भी वॉर होता है तो जो डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होते हैं उनको एक परफेक्ट ग्राउंड मिल जाता है, जिस ग्राउंड में वो अपने नए हथियार, नए वेपन्स को जाके वो टेस्ट करें, डेमोन्स्ट्रेट करें। तो ये सब जो वॉर होता है वो कहीं ना कहीं डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज जो होते हैं उनके लिए एक अपॉर्चुनिटी लेके आता है। अगर आप इस वॉर को और भी अगर आप पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि चाहे जनता Ukraine का हो, यानी कि जो कॉमन सिविलियंस है, चाहे वो Russia का हो, उनको बस इस वॉर में बलि का बकरा बना दिया गया है और यूएस और यूरोपियन कंट्रीज बढ़ चढ़कर Ukraine में अपने हथियार भेज के अपने जो एजेंडा है उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। अब कोई प्रेसिडेंट बाइडेन से पूछे कि Ukraine को वेपन देना, हथियार देना ये क्यों जायज़ है और क्यों कोई ये मान ले कि Russia एग्रेसर है और जब यूएसए अफगानिस्तान या अटैक किया था या इन्वेड किया था तो वो गलत क्यों नहीं है, तो इनके पास कोई जवाब नहीं रहेगा। ये बस यही कहेंगे कि यूएसए और वेस्टर्न कंट्रीज या यूरोपियन कंट्रीज फ्रीडम और डेमोक्रेटिक वैल्यूज को दुनिया में स्टैब्लिश करना चाहते हैं, लेकिन रियलिटी कुछ और ही है। अब बहुत सारे रिसर्चर्स या डिफेंस एक्सपर्ट ये मानते हैं कि अगर ज़ेलेंस्की चाहते तो वो इस वॉर को रोक सकते थे, लेकिन क्योंकि वॉर शुरू होने के पहले उनको ऐसा लग रहा था कि यूएसए या यूरोपियन कंट्रीज उनको इतना सपोर्ट करेंगे कि उस सपोर्ट से वो Russia को हरा देंगे और एज अ रिजल्ट जब तक ये वॉर खत्म होगा तब तक ज़ेलेंस्की का जो वर्ल्ड वाइड इमेज है वो एज एन हीरो की तरह वो बन के निकलेंगे। एक चीज का ध्यान रखा जाए कि फॉर एग्जाम्पल अगर ये मान भी लिया जाए कि Russia Ukraine war में अगर Russia हार भी जाते हैं तो Ukraine में इतना ज्यादा वॉर डैमेज हो गया, इतना ज्यादा यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज हो चुका है कि वहां पे कंप्लीट तरीके से नया इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाना पड़ेगा। तो भले वेस्टर्न कंट्रीज यूएस इनको सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन जो रियल डैमेज है वो रियल डैमेज Ukraine को ऑलरेडी हो चुका है। व्लादिमीर पुतिन का Ukraine के ऊपर अटैक करने का एक जो सबसे बड़ा वजह था वो ये था कि Ukraine नेटो को ज्वाइन करना चाहता था और वेस्टर्न कंट्रीज और Russia के बीच में NATO as an buffer zone काम कर रहा है। वहीं पे अगर आप नेटो का वेबसाइट जाके पढ़ेंगे तो आपको ये मालूम पड़ेगा कि ये अपने आप को कुछ इस तरीके से दिखाते हैं कि ये दुनिया भर में फ्रीडम ऑफ स्पीच और डेमोक्रेटिक वैल्यूज को बढ़ाते हैं, लेकिन ये वही नेटो है जो लीबिया में अटैक करते हैं, वहां के कॉमन सिविलियंस को मारते हैं और उस देश का जो एक नेचुरल गवर्नेंस का सिस्टम था उसे खत्म कर देते हैं। एज अ रिजल्ट अनगिनत मासूम लोग वहां पे मारे गए हैं। अगर हम इंडियंस इस वॉर से अगर हम कुछ समझना चाहें तो वो हम कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं कि भले भारत को कोई भी देश सपोर्ट करता है वेपन दे के या किसी भी तरीके से, लेकिन फिर भी जो हमारा फर्स्ट और लास्ट लाइन ऑफ डिफेंस होना चाहिए वो डायलॉग और डिप्लोमेसी ही होना चाहिए। और जब रियल वॉर शुरू होता है तो किसी को नहीं पता होता है कि एग्जैक्टली वो किस तरीके से खत्म होगा। हमारे पास ऐसे मल्टीपल रिसर्च पेपर्स के एग्जाम्पल्स है जहां पे ये कहा जा रहा है कि इस पूरे वॉर के पीछे अगर किसी एक आदमी को रिस्पॉन्सिबल ठहराया जा सकता है तो वो ज़ेलेंस्की का unmature behaviour. I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.